के लिए फायदेमंद हो सकती है ये बारिश। जी हाँ, यूपी में भादों में सावन का कसर पूरा होने की उम्मीद दिखाई दे रही है। पिछले तीन दिनों से रुक रुक कर कभी हल्की तो कभी भारी बारिश हो रही है। इसी बीच मौसम विभाग ने 18 सितंबर को उत्तर प्रदेश में भारी और कहीं कहीं बहुत भारी बारिश होने का अलर्ट जारी किया है। इससे पहले भी 16 और 17 सितंबर को प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में हल्की से सामान्य बारिश देखने को मिली थी। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार कम हवा का एक दबाव क्षेत्र दक्षिणी उत्तर प्रदेश पर बनता दिखाई दे रहा है। पिछले 24 घंटों के दरमियान प्रदेश में सबसे अधिक 12 सेंटीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। वहीं कुछ जिलों में बारिश होने की संभावना भी जताई गई है, जिसमें बांदा, चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रयागराज, फतेहपुर, मिर्जापुर, वाराणसी, मैनपुरी, इटावा, झांसी और ललितपुर शामिल हैं। वहीं कृषि विभाग के अनुसार प्रदेश में अब हो रही ये बारिश धान व खरीफ की फसलों के लिए बहुत फायदेमंद है, क्योंकि इस वक्त धान की फसल में फूल आने लगे हैं और बलियां भी बनेंगी। इसके अलावा दलहन और तिलहन की फसलों को भी यह बारिश फायदा दे सकती है। विभाग की माने तो उनका उन्होंने किसानों को सलाह दी है कि इस बारिश का पानी खेत से निकलने न दे, खरपतवार पर पूरा ध्यान दिया जाए और जहां खेत खाली हो वहां तिराई और बुआई कर दी जाए। ऐसे में माना जा रहा है कि इस समय होने वाली बारिश फसलों के लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। Bureau report, market times TV.